ओफो, कितनी गर्मी हो गई है। इस गर्मी में ना तो कुछ बनाने का दिल करता है, ना ही कुछ खाने का। तो अगर आप भी ऐसा सोच रहे हैं फ्रेंड्स, तो मैं आपके लिए एक कम तेल का सुबह के टाइम में बनने वाला हेल्दी Tasty Breakfast की Recipe लाई हूँ, जिसे बनाकर आप पूरा दिन फुलफिल करेंगे और आपको इसे खाकर हेवी भी नहीं लगेगा। बहुत ही लाइट है, कम तेल कम मसालों में बना हुआ है, प्लस बहुत Tasty है। एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो इस Breakfast को बनाने के लिए ना फ्रेंड्स, हमें लेनी है रवा। मैंने यहाँ पे एक कप बारीक रवा लिया हुआ है और इसी के साथ मैं इसमें बटर मिल्क यानी कि छाछ डाल रही हूँ। छाछ कितनी हेल्दी होती है, इसकी तासीर कितनी अच्छी ठंडी होती है, ये तो आप सबको पता है। तो बस यही डाल लीजिएगा। साथ ही इसमें थोड़ा सा शक्कर डालिए और साथ ही इसमें हमें डालना है नारियल, जो कि मैंने बारीक काट कर लिया है। अब इसको और भी हेल्दी बनाने के लिए मैं इसमें पोहे डाल रही हूँ। तो मैंने आधा कप पोहा लिया है, जिसको मैंने सोक कर कर डाला है। इन सारी ही चीज़ों को हमें ब्लेंड कर लेना है। अगर आपको लगे यहाँ पे तो आप ना आधा कप पानी इसमें डाल लीजिएगा और डालकर ग्राइंड कर लीजिएगा, क्योंकि सिर्फ बटर मिल्क कम पड़ जाएगा इसको ग्राइंड करने के लिए। इसे कवर कर कर साइड पे रखें, क्योंकि इसकी चटनी बनानी है। ये नाश्ता ना चटनी के साथ बहुत अच्छा लगता है, जो आप झटपट बना लेंगे, जिसके लिए आपको नारियल लेना होगा। तो मैंने आधा नारियल लिया है यहाँ पे बारीक छिलका हटाकर। साथ ही मैंने यहाँ पे डाला है भुने हुए चने। अब इसमें मैं डाल रही हूँ भुनी मूंगफली यानी कि सेंगदाना। इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूँगी कुछ करी पत्ते, जो कि मैंने आठ दस लिए हैं, दो हरी मिर्चें और लाल मिर्चें भी, जो हरी मिर्चें रेड हो जाती है ना वो भी लिए मैंने। थोड़ा सा पुदीना ले रही हूँ फ्रेशनेस के लिए, ज़ीरा लिया है मैंने और नमक डाल रही हूँ। इन सारी चीज़ों को थोड़ा पानी डालकर ग्राइंड कर लीजिए और ये देखें बहुत ही अच्छी सी चटनी हमारी तैयार हो चुकी है। तो ये जो चटनी है ना फ्रेंड, बहुत सौंधी लगती है, अच्छा टेस्ट देती है और नाश्ते के साथ में बहुत अच्छी लगती है। इसका तड़का बनाने के लिए थोड़ा सा ऑयल, इसमें हींग, राई, करी पत्ते और एक लाल सूखी मिर्च डालकर ये तड़का इसमें डाल दीजिए और फटाफट से इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए, जिससे ये जो सौंधा सौंधा फ्लेवर है ना चटनी में तड़के में अच्छे से मिल जाए और बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाए। और ये चटनी आप इसे बनाकर रख सकते हैं क्योंकि बहुत Tasty चटनी है और सब चाट चाट कर खा जाएंगे इस चटनी को इस नाश्ते के साथ में। चलिए नेक्स्ट तैयारी करते हैं, जिसके लिए कुछ सब्जियां लेनी है, जिसके लिए मैंने प्याज ली है बारीक काट कर, शिमला मिर्च मैंने ली है बारीक काट कर, थोड़ा सा गाजर ले रही हूँ बारीक काट कर, थोड़ा टमाटर भी लिया है मैंने बारीक काट कर और अब इसमें मैं पनीर डाल रही हूँ। ये सारी चीज़ें मैंने बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करी हैं। अब इसमें थोड़ा सा हरा धनिया और बारीक कटी हरी मिर्चें। अब इन सब्जियों को ना फ्रेंड्स अच्छे से मिलाकर मिक्स कर लीजिए, क्योंकि इसी सब्ज़ी से हमारा बहुत ही हेल्दी Tasty कम तेल का Breakfast बनने वाला है, जो कि बहुत मज़े का होगा। इसे बनाकर साइड पर कर लेते हैं और बैटर की तरफ आते हैं, जो कि बहुत अच्छा सा सेट हो चुका है। ये देखिए पोहा, रवा, दही पानी के साथ में ग्राइंड हो गया है और इस तरह का बिल्कुल सेट हो जाता है, क्योंकि जो सूजी है ना वो पूरा पानी एब्जॉर्ब कर लेती है, साथ ही पोहा भी फूल जाता है इसमें, तो इस तरह का गाढ़ा बैटर हो जाएगा। अब इसमें आपको एक चम्मच नमक डालना होगा, टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। साथ ही इसमें फ्रूट सॉल्ट डालना है, एक, एक, एक पूरा सैशे मैंने लिया है।
अब ये जैसे ही फ्रूट सॉल्ट डालेंगे ना, ये एक्टिवेट होना शुरू हो जाएगा, इसमें एरेशन फॉर्म हो जाएगी। तो आपको गोल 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 इसको चलाते रहना है, जिससे इसमें एरेशन बबल आ जाए और बहुत ही अच्छे से इसमें एयर बबल इंक्रप्ट हो जाते हैं लगातार चलाने से और बहुत ही स्पॉन्जी फुला फुला सा आपका ब्रेकफास्ट बनेगा। अब जब ये पूरा बैटर रेडी है तो साइड पर कर लीजिए, एक तवा ले लीजिए, तवे को ग्रीस कर लीजिएगा। अगर आपके पास में ये नॉनस्टिक तवा नहीं है तो लोहे के तवे को भी ग्रीस कर कर आप बना सकते हैं और बस इसमें एक कप या मेजरिंग कप या लेडल लेकर इसमें डाल दीजिए। डालकर आपको हल्का सा स्प्रेड करना है और इसी के साथ ये जो आपका सब्जियों का मिक्स था ना फ्रेंड्स, वो इसके ऊपर डाल देना है और अच्छे से स्प्रेड कर दीजिएगा। साथ ही मैंने यहाँ पे गन पाउडर बनाकर रखा है, ये मैं इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दे रही हूँ। अगर ये नहीं है तो आप इसकी जगह पे ना सांभर मसाला स्प्रिंकल कर लीजिएगा और इसको लिड लगाकर तीन चार मिनट तक सिकने दीजिए। बिल्कुल लो फ्लेम पे ये अच्छे से सिक जाएगा और ये देखें एक साइड से कलर बहुत अच्छा हो गया है तो अब इसकी बारी आ गई है कि साइड चेंज कर दें। तो यहाँ पे बस इस तरह से मैं साइड चेंज कर दे रही हूँ और आपका देखिए कितना ज़बरदस्त सा ब्रेकफास्ट बनने वाला है। बहुत ही प्यारा दिख रहा है ये और खाने में बहुत ज़्यादा Tasty है फ्रेंड्स। और देखा आपने कितने कम तेल, कितनी कम चीज़ों से हमने इसे बनाया है। तो एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत Tasty लगता है। तो बस ये गर्मा गर्म हमारा ब्रेकफास्ट बन गया है। इसी तरह से आपको सारे बनाकर तैयार कर लेने हैं। बनाने से पहले बस इस बात का ख्याल रखिएगा कि तवा अच्छे से गर्म कर लीजिएगा। अगर आप लोहे के तवे पे बना रहे हो ना फ्रेंड्स, तो लोहे के तवे को थोड़ा सा ग्रीस कर लीजिएगा। उसके ऊपर नहीं है तो प्याज हल्का सा घिस लें और उसके बाद ना उसके ऊपर पानी का छींटा और तेल की कुछ बूंदें डाल दें और अच्छे से साफ़ कपड़े से पोंछ लीजिएगा, जिससे आपका जो लोहे का तवा है ना वो भी ग्रीसी हो जाएगा, नॉन स्टिक बन जाएगा और उसके ऊपर आप ये नाश्ता बहुत ही अच्छे से बना सकेंगे, चिपकेगा नहीं बिल्कुल भी। तो बस इसी तरह से आपको आपके नाश्ते बना लेने हैं। ये नाश्ता फ्रेंड्स खाने में इतना Tasty लगता है कि मैं आपको क्या बताऊँ, एक से तो आपका दिल ही नहीं भरेगा, सब मांग मांग कर खा जाएंगे इसे, क्योंकि ये बहुत Tasty बनता है। तो एक बार ये कम तेल का हेल्दी Tasty चटपटा ब्रेकफास्ट ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चटनी के साथ में कमाल का लगता है और आपको ना खाकर मज़ा आ जाएगा और आप हर रोज़ यही नाश्ते में बनाना चाहेंगे, ये इतना Tasty है। तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। पता है फ्रेंड्स, मैंने ना और भी नाश्ते की रेसिपी डाली है, अगर आपने नहीं देखी है तो जाकर देखिएगा। बहुत ही कम तेल का हेल्दी चटपटा नाश्ता है जिसे बना करना आपका दिल भी खुश हो जाएगा और सब आपकी तारीफ़ें भी करेंगे। तो एक बार नाश्ते पे इसे ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि इसे बनाना बहुत आसान है फ्रेंड्स। घर की चीज़ों से बहुत ही कम मेहनत में बनकर तैयार होता है ये मज़ेदार लेस ऑयल ब्रेकफास्ट, जिसे आप एक बार ज़रूर बनाइएगा। इसी तरह की और भी नई नई रेसिपीज़ मैंने मेरे चैनल पर डाली हूँ और भी लाती भी रहती हूँ, तो आप ना देखा कीजिएगा। साथ ही बेल नोटिफिकेशन का आइकन ज़रूर क्लिक कीजिएगा, जिससे मेरी वीडियो की सारी लेटेस्ट अपडेट, सारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुँचेगी। फ्रेंड्स, यहाँ पे ये जो नाश्ता है ना बहुत ही स्पॉन्जी बनता है, फुला फुला बनता है। आप देख सकते हैं इसमें जालियाँ भी उठी हैं और साथ ही सब्जियों का क्रंच है, फ्लेवर है और साथ ही जो हम इसके ऊपर गन पाउडर छिड़कते हैं ना उससे एक टेस्ट भी आता है। तो बहुत ही कम चीज़ों के साथ में बन जाएगा ये हेल्दी Tasty Breakfast, जिसे आप एक बार लाजमी ट्राई कीजिएगा। कैसी लगी रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लग रही है लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और मुझे अपने वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर दीजिएगा अगर आप रेसिपी ट्राई करते हैं। मुझे आप इसकी फ़ोटोज़ या पिक भी डीएम कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, लिंक आपको मिल जाएगा। चलिए फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.